शीत कालीन सत्र में देवेंदर बबली की धमक भष्टा चार मुक्त पंचायती राज के नारे पर लगी मुहर नहीं टिकपाई देवेंदर बबली के मंत्राले पर लगे विपक्षियों के आरो ब्रश्टाचार मुक्त पंचायती राज की मुहिम में लगे पंचायती राज मंतरी द्रेवेंदर बबली के लिए इस बार का हरियाना विधान सभा का शीत कालीन सत्र उनकी मुहिम को और आगे बढ़ा गया विपक्षी पार्टी कॉंग्रिस और उनकी खुद की पार्टी जेजेपी के विधायकों द्वारा उन्हें विधान सभा में घेरने की कोशिश की गई लेकिन भ्रष्टाचार के खिलाफ जिस इमानदारी से देवेंदर बबली ने लड़ाई शुरू की है वो इमानदारी उनके काम आई उनके द्वारा किये गए इमानदारी से काम उन पर लग रहे आरोपों के सामने वो ढ़ाल की तरह खड़े हो गए विधान सभासातर के दोरान कॉंग्रेस विधायक मामन खान ने जब उनके विभाग में भ्रष्टाचार की बात कही तो देवेंदर बबली ने तुरंत जवाब देते हुए कहा मानता हुँ भ्रष्टाचार था लेकिन अब तो कार्रवाई खुब की है और उस पर लगाम भी लगा दी है बबली ने साफ कहा कि उनकी सरकार भ्रष्टाचार को पनपने नहीं देगी एक रास्ते के 20 नाम रखे 20 बार पैसे निकाले उनका रिकोर्ड नहीं और एक भी रोडी वहां नहीं लगी 90 केटरसेड बनाए एक भी केटरसेड नहीं बनाए उनकी सारी पैमेट खागे और मंती जी कहते है हमारे पर रिकोर्ड ही नहीं और इसी तरह से एक बिच्छोर में एक फायर बातीस हुई दो सीम फ्लाइए नहीं की थी यह रही तेरे करब कोई उनका मतलब कारवाई नहीं होती पिर क्यों एक फायर लोड करते हैं क्यों फ्लाइंग टीम टीम लगांग नहीं लगता तो क्या जो होता है इन तीमों को बन या पाई गई थी ये बिलकुल हमारे दैख जी ठेख सही कह रहे हैं और हमने हमारा जो विजनेस विंग है डिपार्टमेंट का उसको ये जांच के आदेश विबाग के दोबारा दिये गए थे और इसमें जो जो लिप्त पाई गए है अधिकारी या करमचारी उन पर है फा देवेंदर बबली की अपने विभाग में भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई की वजह से बबली ने विधान सभा में सबसे ज्यादा आरोप लगाने वाले बलराज कुंडू को भी चुप करवा दिया उनके तरक के सामने बलराज कुंडू भी बहस नहीं कर पाए कोई पावर हमारे जो चुनई पंचायते हैं सरकार के दोबारा कम नहीं की गई है सिरफ और सिरफ जो प्रोसेस मैनुवली था हम उसको टेंडर प्रोसेस में लेके गए हैं उसकी ड्राफ्टिंग कल भी मानिय मुख्यमंद्री जी ने रात के 12 तक मीटिंग लेके तियार कर वाली है और कल मानिय मुख्यमंद्री जी उसका उलेक भी करेंगे और ये कह देना कि सरफ पंचों को चोर किसने चोर कहा काम मैनुवली की बजाए सिरफ और सिरफ ये खुद आप लोग ये अपने मुझे बोल रहे हैं वो चुने परतिमिदी हैं उनके सुधानिक राइट है सरकार उनको सुरक्सित कर दिया हूर इँड जीबायन है उसको हम करना चाते हैं जेरो टॉलल्स पर हम काम करना चाते हैं जो गखले थे हजाब सरफ पंचों की इनकुवारियां कुली हुई है उसमे अधिकारी करमचारी भी असमलित है उसमें कड़े कानूनी कारवाई हूई हान के भी होगी शिरफ और सिरफ यह कहते हैं मैनgas क्या भनाएंगे आज यह विल्डिंग हैसारे आप तो खुट लेकेदार है आप भाट लेकेदार हैं आप पताईए मैनus प्रकार कामठीप कहते हैं इमानदारी के रास्ते में मुश्किलें तो जरूर आती है लेकिन सफल का इमानदारी को ही मिलती है देवेंद्र बबली भी इसी रास्ते पर निकले है लेकिन अब देखना होगा उन्हें अपनी इस इमानदारी के रास्ते पर कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा पॉलिटिकल जैस्क सत्य खबर सत्य खबर सत्य शती बेबार